नमस्कार, thepolytechnicclasses में आपका स्वागत है फिर से। आज हम लोग इस क्लास में eddycurrent और फोकॉल्ट करंट के बारे में चर्चा करेंगे। eddycurrent को ही फोकॉल्ट करंट कहते हैं क्योंकि इसे फोकॉल्ट ने 1875 ईस्वी में खोजा था। और आप लोग ये सोच रहे होंगे कि थोड़ा समय समय पर प्रयोग का Practical का वीडियो नहीं आ रहा है, तो वास्तविकता यह है कि मैं थोड़ा व्यस्त था, कुछ कारणों से व्यस्त था और एक्चुअली जो वीडियो आने वाला था वो आपको प्रतिरोध से संबंधित या रजिस्टर से संबंधित था। उसमें रजिस्टर के रेजिस्टेंस को कैसे मेजर निकालते हैं और कैसे उसको मेजर के थ्रू उसको प्रूफ करते हैं, तो इसको करने वाला था। लेकिन फाइव बैंड का रजिस्टर <laughs> खोजे बहुत सारा, उसमें समय लग गया तो ये नहीं मिला और यही कारण से वीडियो नहीं आ पा रहा था। थोड़ा सा सर का रिप्लाई नहीं दिया, सर से माफ़ी चाहता हूँ, आप सबों से माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन प्रयास करते रहेंगे इसमें। ठीक, आज हम लोग इस क्लास में या फिर इस वीडियो में जो कह लीजिए उसमें हम eddycurrent और फोकॉल्ट करंट की चर्चा करेंगे। तो eddycurrent है क्या? तो बेसिकली देखिए, कोई यदि कंडक्टर है और ये कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड में आपको मूव कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड में यह मूव कर रहा है, मान लेते हैं कि magnetic field into the board है, इनटू द बोर्ड या इनटू द पेज कह लीजिए, इनटू द बोर्ड यानी कि मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन आपकी ओर से इधर है, बोर्ड की तरफ, मतलब आपकी तरफ एन है और इस बोर्ड के ओ साइड एस है, तो N to S magnetic field है। अब अगर ये मोशन करेगा, ये मोशन करेगा तो क्या होगा कि ये तो ठहरा कंडक्टर, इसके फ्लक्स में चेंजेज आएंगे और फ्लक्स में जब चेंज होगा इसका, तो इसमें आपको Faraday's law of electromagnetic induction के तहत इसमें आपको एक करंट क्रिएट होगा, करंट इंड्यूस होगा। बेसिकली ये करंट इंड्यूस होगा और चूंकि ये कंडक्टर है क्लोज, तो ये कंडक्टर उसी में फ्लो कर जाएगा, उसी में फ्लो कर जाएगा। और ऐसा फ्लो कर जाने से ये उसी में कर रहा है और गोल गोल ऐसा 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 आपको हो रहा है, जो ईडी है। ईडी मतलब होता है भंवर, भंवर, ईडी मतलब भंवर, और ये जो है ऐसा रहता है, इसलिए इसको कहते हैं भंवर धारा या eddycurrent या फोकॉल्ट करंट, जो इसको इन्वेंटर है, जिसको खोजा आप। तो बेसिकली ये क्या करेगा कि चूंकि इसमें करंट जो है सो इसी में फ्लो कर जा रहा है, तो आप ध्यान रखिएगा कि इंड्यूस्ड करंट लेंज के नियम के अनुसार इंड्यूस्ड करंट उसी कारण का विरोध करता है जिससे वह इंड्यूस्ड होता है। तो किससे इंड्यूस्ड हो रहा है? तो ये मैग्नेटिक फील्ड मोशन के कारण इंड्यूस हो रहा है। मोशन के कारण फ्लक्स चेंजिंग हो रहा है, जिसके कारण ये इंड्यूस हो रहा है। तो ये क्या करेगा? मोशन को अपोज करेगा, यानी अगर इसको ले जाना चाहें इधर तो ये जाना नहीं चाहेगा। तो ये आपको eddycurrent का आपको इफेक्ट है। और eddycurrent पर ही आप हमारा जो इंडक्शन हीटर जो है वो चलता है, फिर आपको इंडक्शन फर्नेस जो है वो चलता है, और बहुत सारे ऐसे ऐसे डिवाइस हैं जो आपको eddycurrent के आपको सिद्धांत पर आपको कार्य करता है। तो इस eddycurrent को समझने के लिए हम लोग एक छोटा सा प्रयोग को करते हैं। तो आइए प्रयोग को किया जाए। इस प्रयोग को करने के लिए हमें इक्विपमेंट की आवश्यकता है, एक ऐसे सिस्टम की, एक ऐसे निकाय की। ये आपको एल्युमिनियम का डिस्क है, एल्युमिनियम का एनर्जी मीटर का ये डिस्क है, ध्यान रहे। और ये एक मोटर से, छोटा डीसी मोटर से कपल किया हुआ है और ये फ्रीली रोटेट कर रहा है। ये आप देख सकते हैं, ये पेन जो है, छोटा जो पेन जिसको लिखो पेको कहते हैं, बेसिकली इस पेन का टुकड़ा है ये। तो बस ये जुगाड़ के द्वारा इसको लगाया गया इसमें। और ये इसमें अगर सप्लाई दिया जाए डीसी तो ये घूमने लगेगा। और दूसरा हमारा पार्टस आपको सेल है, सेल आप कोई भी ले सकते हैं, ये मोबाइल का सेल है। और इसको सप्लाई जैसे ही देंगे ये डिस्क रोटेट आपको करने लगेगा। ये डिस्क रोटेट करने लगा। और फिर तीसरा हमारा पार्टस है ये मैग्नेट। तो ये जो मैग्नेट है नियोडमियम मैग्नेट है, स्ट्रॉन्ग मैग्नेट आपको होता है जो अक्सर आप प्रयोग में देखते होंगे अगर। तो ये यहाँ पर देखिए साइकिल का स्पॉक्स इसको अट्रैक्ट कर ले रहा है, स्ट्रॉन्ग होता है, आप कंफ्यूज मत कर लीजिएगा कि ये आयरन है। ये नियोडमियम मैग्नेट है, ये आपको पाया जाता है हेडफोन ईयरफोन जो रहता है उसमें, और मोबाइल के जो स्पीकर है उसमें आपको रहता है, तो ये शक्तिशाली होता है। अब इसको क्या करते हैं, ये कंडक्टर मूव कर रहा है। अब इसके सामने अगर मैग्नेटिक फील्ड आए तो मैग्नेटिक फील्ड के वजह से इसमें आपको ऐसा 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 गोल गोल सर्कुलर करंट फ्लो करने लगेगा, चूँकि ये कंडक्टर खुद में क्लोज है। और ऐसा करने से, ऐसा होने से क्या करेगा, लेंज के नियम के अनुसार ये मैग्नेट को अपोज करेगा, लेकिन मैग्नेट को मैं स्टे रखूँगा तो इसका गति को रोकेगा, ये इसकी चाल रुक जाएगी, अपोज होगा। तो इसको लाते हैं इसके सामने, देखिए, हाँ ध्यान रहे ये एल्युमिनियम है, ये जो है सो एल्युमिनियम है, आप कंफ्यूज मत कर लीजिएगा कि ये आपको लाने से रुक रहा है, ज़रूर लोहा है, ऐसा नहीं है। देखिए अपना मैक्सिमम स्पीड अचीव कर लिया और इसको जैसे ही सामने ले आ रहे हैं, आपको लग रहा होगा कि सट रहा है, तो आप <laughs> इस व्यू से आप देखिए, इस व्यू से देखिएगा तो देखिए स्लो डाउन हो गया, स्पीड अपना पकड़ लिया। यहाँ से अगर लाऊं इसके सामने तो फिर स्लो डाउन। तो ये आपको eddycurrent का इफेक्ट आपको हुआ, ठीक, eddycurrent का ये आपको इफेक्ट एल्युमिनियम के डिस्क पर, ये एल्युमिनियम का डिस्क है, ठीक है। और इसी तरह के जो और भी आपको eddycurrent का एक और वीडियो लेकर के आऊँगा, वो थोड़ा सा डिफरेंट टाइप है, डिफरेंट टाइप का है, अलग है, बिल्कुल अलग है, तो उसके बारे में हम अगले नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप T C P, T P C से आप जुड़े रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।